So hey guys, how are you all? This is your host engineer Abhishek Singh and you are watching my mechanical support. Guys, हम अगर distemper की बात कर लेते हैं तो पेंट distemper में किस तरह से मिलाना है, सबसे ज्यादा कंफ्यूजन लोगों को इसी टॉपिक पे होती है। तो चलिए आज मैं आपको बिल्कुल आसान भाषा में बताता हूं कि ये जो stainer है, देख सकते हैं एशियन पेंट का stainer है, यूनिवर्सल stainer यहाँ पे लिखा हुआ है, साथ ही साथ ये पैंतालीस रुपए में हमें दिया है और ये जो है वो पचास एम एल का है। ये सारी जानकारी हो गई। अब इसे दोस्तों इस तरह से खोलते हैं। अब इसको खोलने के बाद में यहाँ पे मिलता है एक सील, ठीक है, पूरा जानकारी दे रहा हूं, वीडियो पे बने रहिएगा। दोस्तों आपको करना क्या है कि ये जो कवर है दोस्तों, सबसे पहले इसको खोलने से पहले आपको बोतल को अच्छे तरीके से इस तरह से हिला लेना है। क्योंकि ये stainer है हमारा, इसी में colour रहता है, तो इसको हम अच्छे तरीके से हिला लेंगे दोस्तों। उसके बाद आप देख सकते हैं कि किसी भी इस तरह की नुकीली चीज से आप इसको खोल सकते हैं आराम से। बिल्कुल आपको आराम से इसे इस तरह से खोल लेना है। अब देख सकते हैं दोस्तों, ये जो ये जो हमारा पहला लेयर हट गया, इसके बाद भी एक लेयर दोस्तों यहाँ पे दिया हुआ है। इसको भी हमें इसी की सहायता से दोस्तों आसानी से इस तरह से हम पहले इसको भी हटा लेंगे। आप देख सकते हैं किसी भी चीज की जल्दीबाजी दोस्तों आपको नहीं करनी है। ये दोस्तों पूरा का पूरा ये जो सील था इसने हमने हटा दिया है। अब बात करते हैं दोस्तों कि आखिरकार distemper किस तरह से मिलाते हैं। तो दोस्तों अब हमें ये जो stainer है इसको इस distemper में, जिसमें हमने पानी मिला लिया है दोस्तों, इसमें मिक्स करना है। तो चलिए हम करते हैं दोस्तों। सबसे अच्छा तरीका, ये ऑरेंज colour है दोस्तों, अच्छा तरीका ये है दोस्तों कि बिल्कुल धीरे धीरे आप जो है वो इसको मिक्स करेंगे। आपने थोड़ा सा डाला, ठीक है, और उसके बाद में आपको ऐसे पता नहीं चलेगा दोस्तों, आपको हाथ से इसको अच्छे तरीके से पहले पूरी मिला लेना है। आपको पहले पूरा मिला लेना है दोस्तों। मशीन से अगर इस काम को करवाने जाते हैं तो आपका जो पेंट का कीमत है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है दोस्तों। और बहुत कोई महान काम ये नहीं है, बहुत ही आसान काम है। मैं आपको दिखा रहा हूँ किस तरह से हो रहा है। अब दोस्तों हमारा ये जो distemper में stainer है वो पूरी तरीके से मिल चुका है, मिल चुका है। अब आप देख सकते हैं कि इतना आपको चाहिए था, नहीं मुझे और डार्क चाहिए, तो एक बिल्कुल हल्का दोस्तों, आप एक दो बार पेंट करेंगे तो आपको अंदाजा लग जाएगा कि आखिरकार दोस्तों कितना इसमें stainer मिलाना है। और दिक्कत तब आती है जब हम कुछ पार्ट्स को कर लिए हैं, घर का कुछ पार्ट्स ऑलरेडी जो है वो पेंट हो चुका है, और फिर जब तो distemper घटता है और पेंट को दोबारा जो मिलाने वाला काम रहता है दोस्तों वो थोड़ा सा मुश्किल रहता है। तो आप उसके लिए क्या करेंगे, ये भी मैं आपको थोड़ा सा डेमो दे देता हूं दोस्तों।
आपने जो पहले वाला पेंट किया है उसका थोड़ा सा पेंट आप बचा करके रखेंगे, ठीक है। और उसको दोस्तों जहां पे आप मिला रहे हैं वहीं पे इस तरह से किसी एक डब्बा में इस तरह से लगा देंगे, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों stainer को धीरे धीरे इसमें मिलाते जाएंगे और देखते जाएंगे दोस्तों कि इस शेड का हुआ है कि नहीं, क्योंकि जो हम पहले पेंट कर रहे थे दोस्तों वो इस शेड का था। तो इस तरह से हम दोस्तों उसको मिलाते ही जाएंगे, ठीक है। और जब देखेंगे कि दोनों शेड दोस्तों ये, और फिर ये मिल गया दोस्तों, इसको, इसको हम दोस्तों यहां पे अलग एक रखेंगे। अगर ये दोनों मैच कर गया तो हम पेंटिंग करना स्टार्ट कर देंगे। लेकिन हम इसको पहली बार बना रहे हैं तो इससे हमें कोई दिक्कत नहीं है, अपना मनपसंद कलर इसको देंगे। ये मैंने जो एग्जाम्पल दिया दोस्तों, ये जो है वो दूसरा बार जब पेंट घट जाए उसका वो तरीका था कि किस तरह से हम फिर से उसको मिला सकते हैं। तो मुझे बहुत ही डार्क चाहिए दोस्तों, तो इसलिए हम अपना जो है वो मनपसंद कलर इस तरह से बना रहे हैं। कोई भी कलर आप आसानी से बना सकते हैं दोस्तों, कोई भी कलर आप आसानी से घर पे आसानी से दो से पांच मिनट लगता है आपको बना सकते हैं। और वीडियो को अगर देख रहे हैं तो आपसे अनुरोध रहेगा कि एक लाइक देने के साथ साथ इस वीडियो को दोस्तों जितना हो सके अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव के साथ जो कि इस काम को करते हैं या फिर करना चाहते हैं उनके साथ भी शेयर कर सकते हैं। तो फाइनली दोस्तों जो हमारा ये ऑरेंज कलर था ये फाइनली हमारा आ चुका है। अब दोस्तों चलिए इसे हम दीवार पे लगाते हैं। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों जो stainer मिलाने वाला जो वीडियो था दोस्तों ये होता है यहीं पे कंप्लीट। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।